तो हे गाइस, कैसे हो आप सब? आप सबका फिर से स्वागत है हमारी एक नई वीडियो में। तो मैंने देखा है कि बहुत सारे ऐसे नए सेलर्स हैं जो कमेंट करते हैं, मुझे बोलते हैं कि सर मैं China से इंपोर्ट करना चाहता हूँ सामान। तो सबसे पहले मैं उन सेलर्स लोग से बत, बताना चाहूँगा कि अगर आप नए सेलर हो या आपका एक महीना, दो महीना, पाँच महीना, छः महीना ऐसा हुआ है सेलिंग करता हुआ अमेजोन, फ्लिपकार्ट या कहीं पे भी, तो आप जो कि है अभी China से इंपोर्ट करने का ना सोचो। China से इंपोर्ट वही लोग करते हैं जो कि पुराने सेलर हो चुके हैं, अच्छे प्लेयर हो चुके हैं ऑनलाइन फील्ड में, वो लोग जो कि है China से इंपोर्ट करते हैं। अगर आप स्टार्टिंग में China से इंपोर्ट करने के चक्कर में फंसोगे तो आप जो कि है भारी नुकसान में जा सकते हो और आप जो कि है एक तरह से ऐसा भी स्थिति आ सकता है कि आपका जो बिजनेस है वो पूरा पूरी आपको शट डाउन करना पड़ेगा ऑनलाइन में। मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, मैं सच बोल रहा हूँ, ऐसा होता है। क्योंकि देखिए China से सामान मंगाना कोई ऐसा वैसा बात नहीं है। China में देखिए बेसिकली आपका जो आजकल सामान मंगाने में मदद कर रहा है वो है alibaba. alibaba में सप्लायर्स रहते हैं बड़े बड़े China के, जो जहाँ पे कि आप जो कि अपना ऑर्डर दे सकते हो और आपका सामान आ जाएगा। तो उसमें देखिए क्या होता है कि खाली सामान मंगाने से नहीं होगा, उसमें सामान का क्वांटिटी मंगाना पड़ता है। आप चाहोगे कि दस पीस, पंद्रह पीस, पचास पीस मंगा लोगे तो ऐसा नहीं है, मतलब कि कोई भी सामान का अच्छा खासा क्वांटिटी मंगाना पड़ता है तब जाके China से आता है। और आने में मोटा मोटी एक महीना का भी टाइम लग जाता है, एक महीना से कभी ऊपर भी लग जाता है, एक महीना से कम भी, मतलब कि एक एवरेज में माना जाता है एक महीना का टाइम China से India में आपके शहर में आने में लग जाता है। और उसके बाद भी खाली सामान आपका ऑर्डर करने से नहीं होता, उसका शिपिंग चार्ज ज़्यादा रहता है। अगर आप मान लो थोड़ा मोड़ा ऑर्डर करते हो दस बारह पंद्रह पीस पचास पीस, तो आपका जो कि है शिपिंग चार्ज, जो आपका डिलीवर करने का चार्ज होता है China से ये India में, वही इतना ज़्यादा हो जाएगा कि आपका जो प्रोडक्ट का प्राइस नहीं है उससे ज़्यादा उसी का प्राइस आ जाएगा। तो आप ही सोचो उतने महंगे में आप क्या करोगे। आप अगर कंपेयर करोगे इन, आ, India का प्राइस और China से जो आप सामान मंगाओगे उसका प्राइस, तो आपको जो कि India में आप प्राइस उसका सस्ता मिल जाएगा वही सेम प्रोडक्ट का, जो कि आपको China से मंगाओगे तो आपका डिलीवरी चार्ज, हेन फेन, कस्टम वगैरह भी लगता है, कस्टम भी अच्छा खासा ले लेता है, तो उसको भी आपको जोड़ के रखना पड़ेगा। तो सब जोड़ जाड़ के आप जोड़ोगे तो जो आपको India में एक सौ रुपये का मिल रहा है वो आपको अगर आप China से मंगाते हो तो सात सौ आठ सौ रुपये का पड़ जाएगा। अगर आप थोड़ा मोड़ा स्टॉक मंगाओगे तो आपको जो कि बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ जाएगा। तो उस हिसाब से अगर आप मंगाओगे तो आप बोलो आप क्या सेल करोगे, तो इसलिए अभी आपको वो सब में दिमाग लगा के फ़ायदा नहीं है। मैं ये नहीं बोलता हूँ कि आप China से ना मंगाओ, इंपोर्ट ना करो, इंपोर्ट कर सकते हो अगर आप बड़े सप्लायर या बड़े सेलर हो जो कि आप अच्छे लेवल पे आ, सेल कर रहे हो अमेजोन फ्लिपकार्ट पर और आपको अच्छा एक्सपीरियंस हो चुका है, तभी जाके जो कि आप China से इंपोर्ट करो। नहीं तो मान लीजिए आपके पास पैसा भी है, मैं मानता हूँ सब कुछ है, आप बड़े क्वांटिटी में भी अगर China से इंपोर्ट करोगे और बाई चांस आपका वो स्टॉक फंस गया, अगर नहीं बिक रहा है, ऑनलाइन में सेल्स नहीं आ रही, तो एक तरह से आपका भारी नुकसान हो सकता है। देखिए अगर आप थोड़ा मोड़ा स्टॉक मंगाते हो तो आप तो मंगाई मंगा ही नहीं पाओगे, क्योंकि उसका प्राइस ही इतना ज़्यादा हो जाएगा कि आप जो कि है मार्केट प्लेस पे लिस्ट ही नहीं कर पाओगे और सब सेलर्स जो कि होंगे आपके हाफ से भी हाफ प्राइस में जो कि बिक्री करेंगे। और अगर आप ठीक ठाक अच्छे प्राइस में ले आते हो, मतलब India से कम प्राइस में अगर ले आते हो, तो उसके लिए आपको स्टॉक ज़्यादा लेना पड़ेगा। अगर आप स्टॉक ज़्यादा लेते हो तो आपका एक तरह से बिजनेस बहुत बड़े रिस्क पे रहेगा कि आपका जो सामान है वो बिकेगा नहीं बिकेगा, क्योंकि आप मंगाओगे तो एक ही चीज़ का बहुत सारा क्वांटिटी मंगाओगे और वो सामान अगर मान लीजिए रैंक नहीं होता है ऊपर तो उस पर अच्छा सेल्स नहीं आएगा, अच्छा सेल्स नहीं आएगा तो आपका बिजनेस जो कि है वैसे ही बंद हो जाएगा online में। अगर आप लोकल मार्केट में उसे बेच के निकाल पाए तो निकाल पाए, नहीं तो आपका जो कि है वो बिक्री नहीं कर पाओगे आप। तो इसलिए मैं आपको बोलता हूँ कि स्टार्टिंग से जो कि है आप कोशिश कीजिए लोकल मार्केट से सामान खरीदने का। लोकल मार्केट के बाद आस्ते आस्ते जो India में ही डिस्ट्रीब्यूटर सप्लायर रहते हैं वो लोग से कांटेक्ट कीजिए, वो लोग से सामान लेना स्टार्ट कीजिए। ऐसे करते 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 जब आप एक्सपीरियंस होने लग जाएंगे, आपका अच्छा खासा सेल्स आने लग जाएगा, आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा कि आपको प्रोडक्ट को कैसे टॉप पे रैंक कराना है, कैसे क्या करना है नहीं करना है। उसके बाद जो कि है आप दिमाग लगाइए China में। जब आप China पे उस समय इंपोर्ट करोगे तो आप खुद देखोगे कि आपका जो सेल्स है अपने आप ग्रो होगा, क्योंकि आपका जो कि एक तरह से एक्सपीरियंस बिल्ड हो चुका है। तो एक्सपीरियंस बिल्ड करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है ऑनलाइन मार्केट प्लेस में। जितना पुराना एक्सपीरियंस है उतना अच्छा है। तो I hope आपको ये वीडियो में कुछ क्लियर हो गया था। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।